नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम टोपी बनाने वाले हैं। देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो Like Share ज़रूर करें, चैनल को SUBSCRIBE कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, सात इंच हमने मेजर किया है, तो सात इंच का ये हमारा सर्कल है। तो चौदह बाई चौदह का fabric काट कट करते हुए डबल फोल्ड करके हमने सर्कल कट किया है। साढ़े तीन इंच चौड़ाई और चौदह इंच इसकी लंबाई पट्टी की हमने रखी है, जो हमारे सिर पे आगे फ्रंट पे आएगी टोपी में। तो इस तरीके से fabric का मेजरमेंट है, आपका जो भी मेजरमेंट हो आप उसके अकॉर्डिंग लें। ये देखिए, सेंटर से कट लगा लेंगे जैसे मैंने लगाया है। और अब ये देखिए, यहाँ से चार इंच पर मैं निशान लगाते हुए कट लगा दूंगी। तो ये सर्कल हमारा डबल फोल्ड में तो टोटल आठ इंच हो जाएगा। तो आठ इंच को हमें छोड़ना है, उसमें हमें प्लेटें नहीं डालनी और जो बाकी का एरिया है उसमें सभी में प्लेट डालकर इसको तैयार कर लेना है। तो इसलिए हम कट लगाते हैं ताकि हमें अच्छे से ध्यान रहे कि कहाँ से कहाँ तक हमें प्लेटें यहाँ पर डालनी है। बहुत अच्छी फिटिंग आएगी इस टोपी की, इस तरह का जो पैटर्न है टोपी का। और ये देखिए, बराबर बराबर से प्लेटें डालते हुए एक कट से दूसरे कट तक कंप्लीट इसी तरीके से हमें डालनी है। ये देखिए कितना सुंदर गोलाई आई है हमारी। और इस तरीके से इसको रखेंगे और जो हमने चार इंच पर जो निशान लगाया था उसको इस तरीके से सीधा करते हुए और हम यहाँ से कट कर देंगे। तो बैक साइड में जो ये गर्दन पर आता है वो वाला पार्ट है। तो ये दोनों पार्ट हमारे अलग अलग हो गए, लाइनिंग और मेन fabric. मैंने लाइनिंग और मेन fabric को पहले ही अटैच कर लिया था कटिंग करते वक्त ही, इसलिए आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से अब हम इसमें पट्टी लगाएंगे आगे की साइड। पट्टी भी हमारी चौदह इंच की है और ये जो हमने प्लेटें डाली है बिल्कुल हमारा बराबर चौदह इंच का यहाँ पर आया है। अगर आप इक्वल प्लेटें डालेंगे कट करके बिल्कुल सही मेजरमेंट से, तो जितनी आपने जो पट्टी रखी है उसके अकॉर्डिंग ही आपका आएगा। थोड़ा बहुत छोटा बड़ा होगा उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। एडजस्ट करने के लिए मैंने आपको कई वीडियो में बताया है कि किस तरीके से करना है आपको। तो ये देखिए पट्टी हमने यहाँ पर लगा ली है। अब इसको इस तरीके से पीछे की साइड पलट कर ये बिल्कुल हमारा फ्रंट में इस तरीके से आ जाएगा। और मैं यहाँ पर गोटा पट्टी वाली समोसा लेस अटैच कर रही हूँ, उससे इसका लुक बहुत सुंदर आ जाएगा। जब आप ये बने तो तब देखना कंप्लीट बहुत सुंदर कलर के साथ ही कॉम्बिनेशन के साथ ही टोपी बनेगी और बिल्कुल गोलाई में ही हमारी टोपी बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से समोसा लेस देखिए हम इस तरीके से लगा लेंगे।
जो पानी कलर होता है उसकी कलर की मैं यहाँ पर लगा रही हूँ, क्योंकि इस fabric में जो ये सिल्वर कलर सा दिखाई दे रहा है ये थोड़ा सा पानी के कलर का है, तो मैंने उसी कलर की यहाँ पर लेस को अटैच किया है। इससे इसका लुक बहुत सुंदर आ गया है। ये देखिए इस तरीके से एक्स्ट्रा fabric या धागा हो उसको कट करते हुए जाएँ। ये देखिए कितनी सुंदर बनी है। और अब हम इसमें बैक साइड में बांधने वाली डोरी लगाएंगे। देखिए बिल्कुल गोलाई में बहुत शानदार टोपी बन रही है हमारी यहाँ पर। और ये देखिए मैंने पट्टी यहाँ पर काटी हुई है डेढ़ डेढ़ इंच की। मेरा बस इसमें इतना ही fabric था, आसानी से एक टोपी बन जाएगी। अगर आपके थोड़ा बहुत कम ज़्यादा रहे कोई fabric अगर आप बनाना चाहते हैं तो डोरी आप दूसरे कलर की भी यहाँ पर लगा सकते हैं और पट्टी आप आगे की दूसरे कलर की और डोरी दूसरे कलर का कॉम्बिनेशन देकर भी बना सकते हैं, उससे भी वो बहुत सुंदर यहाँ पर लगेगी। तो इस तरीके से देखिए सेंटर में रखते हुए पट्टी को और दोनों साइड से जॉइंट कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से जैसे मैंने जॉइंट किया है। और ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे हम इसको और फोल्ड करते हुए पूरे पर सिलाई हम यहाँ पर लगा देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं बाहर की साइड से सिलाई लगा रही हूँ ताकि बिल्कुल सिलाई भी स्ट्रेट दिखे, टेढ़ी मेढ़ी ना रहे, तो फिनिशिंग से चीज़ दिखेगी तो वो सुंदर भी लगेगी। ये देखिए इस तरीके से पूरी पट्टी को तैयार कर लेंगे यहाँ पर। और ये देखिए कितनी सुंदर हमारी टोपी बनी है। और दो छोटे छोटे से fabric और मेरे यहाँ बचे हैं, वो यूं ही फेंकने में जाएंगे, तो मैं उनके नीचे जो छोटी छोटी लटकन है वो भी बना देती हूँ, तो वो बहुत सुंदर लगेगी। तो इस तरीके से देखिए स्क्वायर पीस को मोड़ लेंगे और ट्रायंगल में, और इस तरीके से दबाते हुए जैसे हम ब्लाउजों में बनाते हैं लटकन, उसी तरीके से बिल्कुल सिंपल लटकन यहाँ पर बना लेनी है कुछ इस तरीके से। और ये देखिए दोनों हम इसी तरीके से लटकन लगाकर यहाँ पर तैयार कर लेंगे और हमारी एक सुंदर सी टोपी तैयार हो गई है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आप अगर किसी और तरह की टोपी सीखना चाहते हैं तो कमेंट करके आप ज़रूर बताएं, मैं ज़रूर ट्राई करूंगी। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thank you for watching.